नमस्कार प्यारे बच्चों, आज हम हिंदी की एक कविता, वह देश कौन सा है, इसके बारे में पढ़ने वाले हैं। कविता के कवि है राम नरेश त्रिपाठी जी। राम नरेश त्रिपाठी जी का जन्म उत्तर प्रदेश में हुआ था। वह राष्ट्रीय और सांस्कृतिक काव्यधारा के प्रमुख कवि है। वह देश कौन सा है, इस कविता में कवि भारत की महिमा एवं उसकी सुंदरता को बताते हैं। तो चलिए देखते हैं कविता में कवि क्या कहते हैं। मनमोहिनी प्रकृति की जो गोद में बसा है, सुख स्वर्ग सा जहाँ है, वह देश कौन सा है। कविता की शुरुआत में कवि हमें बताते हैं एक देश के बारे में जो प्रकृति से भरा हुआ है। मन को मोहने वाली उस देश की प्रकृति को देखकर कवि को स्वर्ग के जैसा सुख प्राप्त होता है। कवि पूछते हैं, वह देश कौन सा है। आगे कवि कहते हैं, जिसके चरण निरंतर रत्नेश धो रहा है, जिसका मुकुट हिमालय, वह देश कौन सा है। रत्नेश इस शब्द का अर्थ होता है समुद्र। कवि कहते हैं कि यह एक ऐसा देश है जिसके चरणों में हमेशा सागर बहता रहता है। कवि कहते हैं कि हिमालय पर्वत इस देश के मुकुट समान प्रतीत होता है। कवि पूछते हैं, वह देश कौन सा है। आगे कवि कहते हैं, नदियाँ जहाँ सुधा की धारा बहा रही है, सींचा हुआ सलोना, वह देश कौन सा है। सुधा का अर्थ होता है अमृत। कवि कहते हैं कि इस देश में नदियाँ सुधा की धारा बहाती है, यानी वह बहुत सारा पानी अपने संग लेकर बहती है। उस पानी से वह धरती को सींचती है, जिससे खेत खलियान हरे भरे रहते हैं और देश फला फूला रहता है। कवि कहते हैं, वह देश कौन सा है। आगे कवि कहते हैं, जिसके बड़े रसीले फल कंद नाज मेवे, सब अंग में सजे हैं, वह देश कौन सा है। कवि हमें बताते हैं कि जिस देश के बारे में वह पूछ रहे हैं, वहाँ बहुत सारे फल, बहुत सारे कंद और मेवे मिलते हैं। उस देश में अपार मात्रा में अनाज उपलब्ध है।
पूरा देश इन सारी चीज़ों से सजा हुआ है। आगे कवि कहते हैं, जिसमें सुगंध वाले सुंदर प्रसून प्यारे दिन रात हंस रहे हैं, वह देश कौन सा है? प्रसून इस शब्द का अर्थ है फूल। कवि कहते हैं, इस देश में बहुत सारे सुंदर महक वाले फूल खिलते हैं। वह फूल दिन रात हंसते रहते हैं। इससे कवि हमें यह बताते हैं कि वह सुगंधी फूल अपनी महक से सारे देश को महकाते रखते हैं। कवि पूछते हैं, ऐसे सुंदर फूलों वाला वह देश कौन सा है? आगे कवि कहते हैं, मैदान गिरी वनों में हरियाली लहरती, आनंदमय जहाँ है, वह देश कौन सा है? कवि कहते हैं कि उस देश के मैदान, पर्वत, जंगल चारों तरफ हरियाली है, जिसकी वजह से सारे देश में आनंदमय वातावरण का अनुभव किया जाता है। कवि पूछते हैं, ऐसे हरियाली से भरा हुआ देश कौन सा है? आगे कवि कहते हैं, जिसके अनंत धन से धरती भरी पड़ी है, संसार का शिरोमणि वह देश कौन सा है? केवल प्रकृति ही नहीं, बल्कि पूर्वजों के ज्ञान के रूप में भी जो धन प्राप्त है, उससे इस देश की धरती भरी पड़ी है। उसी कारण यह देश संसार का शिरोमणि, यानी कि पूरे विश्व में श्रेष्ठ देश है। कवि पूछते हैं, वह देश कौन सा है? आगे कवि कहते हैं, सबसे प्रथम जगत में जो सभ्य था रहेगा, जन जन का दुलारा, वह देश कौन सा है? कवि कहते हैं, वह जो देश है वह पूरे विश्व में सभ्य देश कहलाता था और आज भी कहलाता है और हमेशा एक सभ्य देश कहलाएगा। इसी कारण वह सभी का प्यारा देश है। कवि पूछते हैं, वह देश कौन सा है? इन अंतिम पंक्तियों में कवि हमें बताते हैं, नवक्रांति के पुजारी, सेवक सपूत जिसके, भारत सिवाय दूजा वह देश कौन सा है? नवक्रांति के पुजारी यानी कवि उन लोगों के बारे में हमें बताते हैं जो नए विचारों से आगे बढ़ रहे हैं। ऐसे लोग जो इस देश के सेवक और सपूत है, वह देश कौन सा है? अंत में कवि हमें बताते हैं कि वह देश कौन सा है। जी, कवि हमारे भारत देश के बारे में बात कर रहे हैं। इस प्रकार कवि भारत की महिमा एवं उसकी सुंदरता का वर्णन पूरी कविता में करते हैं। धन्यवाद।